Hello commandos, <clears throat> welcome to Biomentors Classes Online. और हम लोग बात कर रहे हैं यूनिट chemical thermodynamics के बारे में। और लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने कवर किया था entropy और फ्री एनर्जी को, ठीक है। तो entropy is the measurement of disorder of system. किसी निकाय के अव्यवस्था की माप को हम entropy कहते हैं। More the disorder in the system, more the entropy of the system. किसी सिस्टम में डिसऑर्डर जितना ज़्यादा होगा उसकी entropy उतनी ज़्यादा होगी। कोई भी सॉलिड जब गैस स्टेट में कन्वर्ट होगा तो entropy बढ़ जाएगी। कोई भी सॉलिड जब लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट होगा तब भी उसकी entropy बढ़ जाएगी। और जब गैसेस मिल करके, गैसेस स्टेट के कंपोनेंट मिल करके सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होंगे तो entropy कम हो जाएगी, ठीक है। और entropy का calculation delta S equal to Q by T से हम कर सकते हैं, where Q is the latent heat of fusion और वेपराइजेशन, जहां पर Q क्या है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन और वेपराइजेशन को शो करता है Q, ठीक है। और <clears throat> enthalpy, entropy of fusion निकालना होगा तो delta H fusion by T, delta H fusion it means enthalpy of fusion by temperature का फॉर्मूला यूज करेंगे। और जब मुझे entropy ऑफ वेपराइजेशन निकालना होगा तो delta S vaporization equal to delta H vaporization by T का फॉर्मेट हम यूज करेंगे। इस पे हम लोगों ने क्वेश्चंस भी सॉल्व कर लिए थे, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने बात किया फ्री एनर्जी के बारे में। तो amount of energy available in a system to converted into useful work, किसी निकाय की वह ऊर्जा जिसे हम यूजफुल वर्क या अधिकतम कार्य में परिवर्तित कर सकते हैं उसे हम कहते हैं फ्री एनर्जी, ठीक है। सभी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस जो विदाउट एनी एक्सटर्नल फोर्स होने वाले हैं उन प्रोसेस के लिए डेल जी की वैल्यू कैसी आनी चाहिए, नेगेटिव आनी चाहिए, ठीक है। और जितने भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होंगे उनका डेल्टा जी नेगेटिव, जितने भी नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होंगे सबका डेल जी पॉजिटिव आएगा। जैसा मैंने आपको बताया था कि कुछ बायोकेमिकल रिएक्शंस जो है इंटरमीडिएटली नॉन स्पॉन्टेनियस होती है, लेकिन ओवरऑल वो रिएक्शन फाइनली वो रिएक्शन कैसी रहती है, स्पॉन्टेनियस ही हो जाती है, ठीक है। और इक्विलिब्रियम पर डेल्टा जी की वैल्यू मैक्सिमम, इक्विलिब्रियम पर डेल्टा जी की वैल्यू जीरो होती है। At equilibrium del G is zero, तो साम्यावस्था पर डेल्टा जी का मान शून्य होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिलेटेड हैं डेल्टा जी से।
ठीक है। और cell reaction के लिए डेल जी इक्वल टू होता है minus N F E. Cell reaction के लिए डेल्टा जी की वैल्यू माइनस एन एफ ई होती है, ठीक। तो अल्टीमेटली बस ये ध्यान रखना है कि अगर कोई प्रोसेस सेल्फ हो रहा है, रिएक्शन होगा या नहीं होगा, ये बात कैसे पता चलेगा? तो जिसके लिए डेल्टा जी नेगेटिव होगा वो अपने आप होने वाले रिएक्शन की कैटेगरी में आ जाएगा, वो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है जिसके लिए डेल्टा जी का वैल्यू नेगेटिव होगा, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं डेल जी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन की, in which condition reactions are spontaneous. तो फॉर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन क्या ध्यान रखना है उसके बारे में बात कर रहे हैं। फॉर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन, प्रक्रम स्वतः होगा, उसकी क्या-क्या कंडीशन हो सकती है। When the process is spontaneous, तो delta H T delta S entropy, delta G और nature of process, nature of process क्या क्या चीजें इसमें आपको ध्यान रखनी है, इस पे कभी-कभी क्वेश्चन आता है। तो केवल अल्टीमेटली आपको क्या बात ध्यान रखना है, del G is negative, delta G negative मिलना चाहिए, ठीक है, तभी प्रोसेस कैसा होगा, स्पॉन्टेनियस होगा, then the process is spontaneous. तो देखो पहली कंडीशन, अगर डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव है, delta H is negative, T delta S is positive, delta G is negative, तो प्रोसेस कैसा होगा, स्पॉन्टेनियस। स्पॉन्टेनियस किसको प्रदर्शित करेगा, ये स्वतः प्रक्रम को प्रदर्शित करेगा, ठीक है। अगली कंडीशन, दूसरी कंडीशन, अगर डेल्टा एच नेगेटिव है, डेल्टा एच नेगेटिव है और टी डेल्टा एस भी नेगेटिव है, ठीक, तो और डेल्टा जी की, लेकिन कम नेगेटिव होगा तभी तो ये वाला नेगेटिव बढ़ेगा आगे, ये नेगेटिव ज़्यादा चाहिए, तो delta H negative, delta T delta S भी नेगेटिव है, लेकिन उसकी वैल्यू छोटी होगी नेगेटिव में, जैसे कुछ भी आंसर फिर भी नेगेटिव में आ जाए ऐसी वैल्यू होना चाहिए। तो ये डेल जी नेगेटिव किस कंडीशन पर, लो टेम्परेचर पर, टी की वैल्यू अगर कम है तो लो टेम्परेचर पर, तब भी प्रोसेस कैसा होगा, स्पॉन्टेनियस होगा। देन प्रोसेस इज स्पॉन्टेनियस, तब प्रोसेस कैसा होगा, स्पॉन्टेनियस होगा, ठीक है। अब अगर मान लो डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव है और टी डेल्टा एस भी पॉजिटिव है, delta H positive, T delta S positive, और डेल जी बी कैसा आ जाए, पॉजिटिव आ जाए, डेल जी बी कैसा आ गया, पॉजिटिव आ गया एट लो टेम्परेचर, कंडीशन भी है एट लो टेम्परेचर, अगर दोनों पॉजिटिव हैं तो प्रोसेस कैसी हो जाएगी, नॉन स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। Non spontaneous, the process must be non spontaneous. ठीक है, तो प्रोसेस कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस। अगली कंडीशन, अगर डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव है, डेल्टा एच पॉजिटिव है, टी डेल्टा एस नेगेटिव है, लेकिन टेम्परेचर कैसा है, डेल जी कैसा आएगा, पॉजिटिव, डेल्टा जी कैसा है, positive. At high temperature delta G is positive. ठीक है, तो उस कंडीशन में डेल जी तो पॉजिटिव आ गया, तो डेल जी अगर पॉजिटिव आएगा तो प्रोसेस कैसा होगा, always non spontaneous, non spontaneous at any temperature, at any temperature, किसी भी टेम्परेचर पर डेल जी की वैल्यू अगर पॉजिटिव गई तो ये कैसा हो जाएगा, प्रोसेस नॉन स्पॉन्टेनियस हो जाएगा। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिनको हमें ध्यान रखना है। डेल एच अगर पॉजिटिव है, टी डेल्टा एस भले ही नेगेटिव हो जाए, लेकिन अगर डेल एच पॉजिटिव बड़ा वैल्यू है डेल एच पॉजिटिव का, तो क्या करेगा, डेल जी को पॉजिटिव बना देगा और उस कंडीशन में प्रोसेस कैसा होगा, नॉन स्पॉन्टेनियस होगा। तो there is the some points to remember. ठीक है, ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आपको याद रखना है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट पर। अगले पॉइंट पर बात करते हैं the EMf of cell reaction. एक cell reaction है मेरे पास, the EMf of cell reaction, the EMf of cell reaction, किसी cell reaction का EMF, the EMf of cell reaction, zinc copper 2 plus is converted into zinc 2 plus plus copper. तो अब आपको प्रोसेस देख के ही लग रहा होगा कि प्रोसेस कैसा है, स्पॉन्टेनियस है। Zinc is more reactive than copper, zinc copper से ज्यादा रिएक्टिव है, मतलब आंसर तो नेगेटिव में ही मिलेगा इस प्रोसेस के लिए। ये बात क्लियर हो गई। तो जिंक कॉपर 2 प्लस से कन्वर्ट हुआ zinc plus 2 plus copper, zinc 2 plus plus zinc 2 plus plus copper. इस EMF दिया हुआ है इसका is one point one point one volt, one point one volt. Okay, calculate, calculate free energy change for reaction, calculate, calculate free energy change, free energy change Calculate free energy change for reaction. तो रिएक्शन के लिए क्या करना है, फ्री एनर्जी चेंज निकालना है। Calculate free energy change for reaction, अभिक्रिया के लिए मुक्त ऊर्जा का परिवर्तन निकालना है। Calculate free energy change for reaction. If enthalpy of reaction, आगे भी है, इफ enthalpy ऑफ रिएक्शन, अगर रिएक्शन के लिए enthalpy की वैल्यू दी हुई है, enthalpy of reaction, if enthalpy of reaction is, enthalpy of reaction is, if enthalpy of reaction is minus two one six point seven, minus two one six point seven kilojoule per mole, kilojoule per mole, enthalpy of reaction is given here minus two one six point seven kilojoule per mole. Calculate the entropy change, तो entropy change भी निकालना है। Calculate entropy change, calculate entropy change, मतलब दो चीजें, दो क्वेश्चन एक साथ आ गए तो बहुत ही अच्छी बात है। तो देखो डेल जी कैसे निकलेगा, डेल जी सेल रिएक्शन है तो कैसे निकलता है, माइनस एन एफ ई से निकलेगा। डेल जी निकालने का फॉर्मूला माइनस एन एफ ई, तो माइनस इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज कितने होंगे इस रिएक्शन में, दो। फैराडे नंबर कितना होता है, nine six five zero zero, Faraday number is nine six five zero zero और EMf आपको दिया हुआ है one point one, EMf is given one point one. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा डेल्टा जी का वैल्यू। तो डेल्टा जी की वैल्यू आ जाएगी, डेल्टा जी की value minus two hundred twelve point three, minus two hundred twelve point three kilo joule, minus two hundred twelve point three kilo joule, मतलब ये वैल्यू आएगी जूल्स में, उसको थाउजेंड से डिवाइड कर दिया मैंने तो किलो जूल्स में वैल्यू मिल गई। तो ये आ गया आपका डेल्टा जी का वैल्यू। अब क्या पूछा दूसरा स्टेप में, डेल्टा एस पूछा है, तो क्या फॉर्मूला होता है, del G equal to delta H minus delta H minus T delta S. ठीक है, नॉर्मल टेम्परेचर पर हो रही रिएक्शन तो टेम्परेचर कितना काउंट कर लेंगे, 25 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब 298 केल्विन। ठीक है, अब क्या चाहिए हमें यहाँ से, what is required, delta S चाहिए, है ना, डेल्टा एस चाहिए। तो डेल्टा एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, डेल्टा एस इक्वल टू हो जाएगा, डेल्टा एस इक्वल टू हो जाएगा del G by delta S equal to हो जाएगा, यहां से डेल्टा एस इक्वल टू हो जाएगा delta G delta H minus del G by T, ठीक है। तो डेल्टा एच, चलिए फॉर्मूला एक बार लिख देते हैं, तो क्या हो जाएगा, डेल्टा एच इधर है यहीं रहने दीजिए, minus del G by temperature, ये फॉर्मूला हो जाएगा, है ना। अब अगली कैलकुलेशन पे जाते हैं। डेल्टा एच की वैल्यू हमको गिवन थी 216.7 किलो जूल, तो minus 216.7 minus 216.7 किलो जूल, और ये भी किलो जूल में अब हो गई है क्योंकि हमने 1000 से डिवाइड कर लिया था, तो minus minus 212.3, two hundred, two hundred twelve point three, two hundred twelve point three, two hundred twelve point three minus two hundred twelve point three, ठीक है। टेम्परेचर मैंने आपसे बोला नॉर्मल टेम्परेचर कंसीड होगा, दैट इज 25 डिग्री सेंटीग्रेड और 298 केल्विन, तो 298 केल्विन टेम्परेचर हो गया इसका, ठीक है। अब जो सॉल्यूशन का आंसर आएगा वो है minus, minus zero point zero one four, zero point zero one four seven six, तो पॉइंटर zero one four seven six, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। Minus zero point zero one four seven six kilo joule per mole, kilo joule per mole, ठीक है। तो दिस इज द, अच्छा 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 अच्छा, कि joules per kelvin per mole, this is joules per kelvin per mole क्योंकि entropy है, joules per kelvin per mole ये हो जाएगा किलो जूल। अभी तो हमने जो वैल्यू निकाली है कौन सी वाली है, किलो जूल वाली है, तो kilo joule per kelvin per mole में आंसर आ जाएगा kilo joule per kelvin per mole. 1000 से अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो minus fourteen point, minus fourteen point seven six, seven six ये आ जाएगी जूल्स में, joules per kelvin per mole, joules per kelvin per mole में entropy की कैलकुलेशन हो जाएगी। ये आ रही वैल्यू ऊपर वाली किलो जूल में, 1000 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये वैल्यू हो जाएगी जूल्स में। ओके, तो this is the first question, ये पहला क्वेश्चन जो कि डेल जी से रिलेटेड है, जहां पे हमने डेल जी को भी काउंट किया और डेल एस को भी काउंट किया। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the enthalpy and entropy change for chemical reaction. The enthalpy Enthalpy and entropy, the enthalpy and entropy change, the enthalpy and entropy change for a chemical reaction, the enthalpy and entropy change for a chemical reaction, enthalpy and entropy change for a chemical reaction, enthalpy and entropy change for a chemical reaction is, is 40.63, 40.63 kilojoule per mole. ये तो हो गया enthalpy kilojoule per mole and 108.8 and 108.8, one point one zero eight point eight joules per kelvin per mole, joules per kelvin per mole. ये हो गया entropy. अब ध्यान क्या देना है, ये किलोजूल में है और ये जूल्स में है, यूनिट का ध्यान रखना है, एक किलोजूल में है और एक जूल में है। Joules per kelvin per mole at 27 degree centigrade, temperature ले लिया 27 degree centigrade. What is the feasibility of reaction, what is the, what is the feasibility of reaction, what is the feasibility of reaction, what is the feasibility of reaction, what is the feasibility of reaction. तो रिएक्शन की फिजिबिलिटी क्या होगी, इट मींस रिएक्शन पॉसिबल है या नहीं है। Feasibility of reaction, it means the reaction is possible और नॉट। तो क्या कैलकुलेट करना है, del G. If del G is negative, अगर डेल्टा जी नेगेटिव आएगा it means it is feasible. If delta G is positive, अगर डेल्टा जी ऋणात्मक है मतलब अभिक्रिया होगी, और डेल्टा जी अगर पॉजिटिव है तो उसका मतलब ये रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है, अपने आप नहीं होगी, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो अब डेल्टा जी का कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो del G equal to what, delta H minus T delta S. तो डेल्टा एच की वैल्यू कितनी है, 40.63 किलो जूल, एक जूल में है, तो 40.63 इंटू थाउजेंड कर दीजिए तो ये हो जाएगी जूल्स में, माइनस टी कितना 300 केल्विन, और entropy चेंज कितना है 108.8 जूल्स पर केल्विन पर मोल। इसको भी मैंने जूल में कन्वर्ट कर लिया, मतलब ये हो गया है ना। अब ये आ जाएगा आपका 40630, 40630 Zero minus hundred eight तीन तो चौबीस, three two six four zero, three two six four zero, three two six four zero, आठ सात seven nine nine nine, seven nine nine zero, कैसा? पॉजिटिव का, सेवन नाइन नाइन जीरो पॉजिटिव में आया। और अगर डेल जी की वैल्यू पॉजिटिव में आ रही है, it means what? The reaction is not feasible. Del G is positive. क्या तो क्या लिखेंगे? Delta G is positive, so reaction is, reaction is not feasible, reaction is not feasible, reaction is not feasible, मतलब अभिक्रिया संभव नहीं है। This reaction is not feasible. Okay, clear? तो ये बात ध्यान रखना है कि जिसका डेल जी पॉजिटिव आएगा कैलकुलेशन पर, वो रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, <coughs> the next question is water solid to water liquid. Water solid मतलब ice to water liquid. Water solid से कहाँ जा रहा है? वाटर लिक्विड में जा रहा है एट 25 डिग्री सेंटीग्रेड। टेम्परेचर दिया हुआ है 25 degree centigrade. The enthalpy of fusion is, the enthalpy, the enthalpy of fusion, the enthalpy of fusion, the enthalpy of fusion is, the enthalpy of fusion is, और गलन की enthalpy दी हुई है आपको 6.97 joules per kelvin per mole, 6.97 joules per kelvin per mole. Enthalpy of fusion is 6.97 joules per kelvin per mole. Calculate free energy change, calculate, calculate free energy change, calculate free energy change. तो मुक्त ऊर्जा का गणना करना है, फ्री एनर्जी चेंज निकालना है। कैलकुलेट फ्री एनर्जी चेंज, और फिर से ये आइडेंटिफाई करना है कि ये रिएक्शन फिजिबल है या नहीं है। ठीक है, तो अच्छा एक चीज यहाँ पे मिसिंग है, वो H two O two water at 25 degree centigrade, the enthalpy of fusion is this. Calculate the free energy change where delta S fusion, डेल्टा एस फ्यूजन, जबकि गलन की entropy delta S fusion is 25.4, 25.4 joules per kelvin per mole, joules per kelvin per mole. Entropy of fusion is 25.4 joules per, per kelvin per mole. Enthalpy of fusion कितना है? 6.97, 6.97 kilojoule, 6.97 kilojoules per mole, kilojoules per mole, kilojoule per mole. This is incorrect, kilojoule per mole 6.97। मैं फिर से लिख देता हूँ, enthalpy ऑफ फ्यूजन गिवन है 6.97 kilojoule per mole, kilojoule per mole. अब चाहिए डेल जी, तो now delta G equal to what? Delta H minus T delta S is the formula. तो डेल्टा एच की वैल्यू हमें दी हुई है 6.97, तो 6.97 को हम 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो चला जाएगा जूल्स में, माइनस टी डेल्टा एस, तो 300 डिग्री हो जाएगा, सत्ताईस सॉरी 300 केल्विन हो जाएगा, तीन ट्वेंटी अच्छा 25 डिग्री दिया हुआ है तो 25 डिग्री दिया है तो 298 हो जाएगा। 25 इज गिवन तो कितना हो जाएगा यहाँ पे 298, 298 हो जाएगा। दैट टाइम इट इज 298, तो 298 इंटू हाउ मच 25.4, 25.4। ओके, तो ये हो गया आपका 6970, 6970 माइनस 25.4 इंटू 298, 7569.2, 7569.2। तो अल्टीमेटली जो आंसर आएगा, अब इधर का डाटा बड़ा हो गया नेगेटिव वाला, तो आंसर आ जाएगा माइनस फाइव नाइन्टी नाइन पॉइंट टू, माइनस फाइव नाइन्टी नाइन पॉइंट टू। तो डेल जी कैसा आ गया, नेगेटिव में आ गया, डेल्टा जी नेगेटिव है। The fusion of ice takes place itself, तो इसका मतलब इसमें आइस अपने आप फ्यूज हो जाएगा, ऑटोमेटिकली फ्यूज हो जाएगा क्योंकि डेल जी नेगेटिव है। तो रिएक्शन इज फिजिबल, ऐसा हम कह सकते हैं, रिएक्शन इज फिजिबल, अभिक्रिया स्वतः प्रक्रम की ओर जाएगी, अपने आप खत्म होने वाली रिएक्शन है ये। Reaction is feasible this time. Okay, तो this is the another question based on delta G. ये एक और क्वेश्चन किया हमने डेल जी से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन करते हैं, delta H and delta S, delta H and delta S for delta H and delta S for chemical reaction, for chemical reaction, किसी chemical रिएक्शन के लिए डेल्टा एच और डेल्टा एस का जो मान है, delta H and delta S for chemical reaction, that is B R two, okay, B R two liquid, bromine कैसा होगा लिक्विड, प्लस सी एल टू कैसा gas, is converted into 2BrCl, 2BrCl कैसा गैस। ओके, तो Br2 liquid plus Cl2 gas से बना 2BrCl2। Delta H and delta S for reaction Br2 liquid plus Cl2 gas 2BrCl gas is 29.37, 29.37 kilojoule, kilojoule per mole. तो ये हो गया एंथैल्पी। एंड अब entropy भी चाहिए, एंड 104 एंड 104, 104, 104 joules per kelvin per mole, joules per kelvin per mole, ठीक है, joules per kelvin per mole is the entropy change. Above what temperature the reaction becomes spontaneous? अब क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखेंगे। Above, above what temperature, above what temperature, किस तापक्रम पर, above what temperature the reaction, above what temperature the reaction becomes spontaneous, the reaction becomes spontaneous. Okay, तो किस ताप पर अभिक्रिया स्वतः होगी, ये क्वेश्चन है। अबव व्हाट टेम्परेचर, किस तापक्रम के ऊपर अभिक्रिया स्वतः होने वाली है। तो equation is what, del G equal to delta H minus T delta S. और स्पॉन्टेनियस की कंडीशन क्या है, for spontaneous del G is less than zero, del G is less than zero, del G is less than zero. ठीक है, तो डेल्टा एच क्या हो जाएगा, delta H minus T delta S, delta G minus T delta S. इसका मतलब ये हुआ कि टी डेल्टा एस की जो वैल्यू है वो डेल्टा एच से ज़्यादा आनी चाहिए। तो T delta S is greater than delta H, T delta S is greater than delta H. तो टी इज ग्रेटर देन क्या आ जाएगा, T is greater than delta H by delta S, T is greater than delta H by delta S. अब टेम्परेचर काउंट कर लेते हैं, तो टी कितने टेम्परेचर से ज़्यादा होना चाहिए, डेल्टा एच कितना है 29.37 किलो जूल, तो 29.37 इंटू थाउजेंड जूल्स में कन्वर्ट किया मैंने उसको बाय 104, ये तो जूल्स में ही है, तो आंसर आ जाएगा लगभग तीस उनतीस है ना, तो तीस हजार के आसपास हो गया, 104, तो लगभग उतना ही आंसर रहेगा, 282, 104, तो 282.4 kelvin is the answer. 282.4 kelvin temperature से एबव होने पर टी की वैल्यू 282.4 से ज़्यादा होने पर रिएक्शन क्या होगी, द रिएक्शन इज फिजिबल, और रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। जब टेम्परेचर 282.4 केल्विन से ज़्यादा होगा तो उस समय रिएक्शन अपने आप आगे बढ़ेगी। रिएक्शन स्पॉन्टेनियस कब होगी, जब टेम्परेचर 282.4 से ज़्यादा होगा। ठीक है, अब बात करते हैं अगले रिमेनिंग पार्ट्स जो हमारे बचे हुए रह गए थे उनके बारे में वन बाय वन बात कर लेते हैं हम सभी चीज़ों के बारे में। ठीक है, तो what are the remaining portion. Remaining portion में हम लोगों ने जो चीज़ें छोड़ी है वो थी specific heat और calculation of, calculation of delta E और डेल्टा यू, मतलब इंटरनल एनर्जी का कैलकुलेशन कैसे करते हैं, कैसे कम किसी फूड या फ्यूल की कैलोरीफिक वैल्यू को हम फाइंड आउट करते हैं उसके बारे में। तो इतनी चीज़ें हमारी बची हुई है, तो वन बाय वन उस टॉपिक पर भी हम लोग बात कर लेते हैं। दैट इज heat capacity और specific heat. पहले हम बात करेंगे heat capacity Heat capacity और specific heat, specific heat, heat capacity और specific heat. तो देखो सिंपल सी बात है, किसी भी सिस्टम के टेम्परेचर को एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए, किसी भी सिस्टम के टेम्परेचर को एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए जितना क्वांटिटी ऑफ हीट रिक्वायर्ड होगा उसे हम क्या कहेंगे, specific heat कहेंगे। Amount of heat required to raise the temperature of system by one degree centigrade is called specific heat. अगर वो एक मोल के लिए होगा तो हम उसे मोलार Heat capacity कहेंगे। अगर वो कांस्टेंट वॉल्यूम पर हो रहा है तो उसे हम heat capacity at constant volume C V कहेंगे। और अगर वो कांस्टेंट pressure पर हो रहा है तो उसे हम सी पी कहेंगे। Constant at constant pressure it is called C P. मतलब सब कुछ है वही, बस केवल कांस्टेंट वॉल्यूम पर होगा तो सी वी, कांस्टेंट pressure पर होगा तो सी पी, एक मोल के लिए होगा तो मोलार Heat capacity हो जाएगी। ओके, अब वन बाय वन जैसा मैं हर बार करता हूँ आपको सब चीज़ें राइटिंग में भी लिखवा देता हूँ, तो हम लोग अब बात कर लेते हैं इसके <clears throat> बारे में, Heat capacity और specific heat. ठीक है, Heat capacity और specific heat. Amount of heat, amount of heat required, amount of heat required to raise the temperature, raise the temperature of a system, raise the temperature of a system, raise the temperature of a system by 1 degree centigrade. किसी तंत्र के तापक्रम को एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए, जैसे मान लो 10 डिग्री है, 11 डिग्री करने के लिए जितनी भी हीट की जरूरत होगी उसे हम क्या कहेंगे, it is called specific heat. ठीक है, तो amount of heat required to raise the temperature of a system by 1 degree centigrade, किसी भी तंत्र के तापक्रम को 1 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए जितनी भी ऊष्मा की आवश्यकता होगी उसे हम क्या कहेंगे, विशिष्ट ऊष्मा कहेंगे। तो amount of heat required to raise the temperature of a system by 1 degree centigrade is called specific heat, उसे हम कहते हैं विशिष्ट ऊष्मा, specific heat. अब देखो आगे चलते हैं। If a system, if a system absorb absorb Q calories of heat, अगर कोई system Q calorie heat absorb करता है, absorb Q calories of heat, अगर कोई system Q calorie heat absorb करता है and its temperature, and its temperature, and its temperature increases from, and its temperature increases from T1 to T2, और उसका तापक्रम कुछ T1 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ करके कितना हो जाता है, T2 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है, तो उसका Heat capacity क्या होगा, then heat capacity is, heat capacity, then heat capacity is C equal to Q by increase in temperature from T1 to T2। तो T2 minus T1, जैसा हम लोग साइन कन्वेंशन के हिसाब से लिखते हैं, T2 minus T1, final minus initial। तो C equal to क्या हो जाएगा, C equal to क्या हो जाएगा, Q by T। और, और क्या से लिख सकते हैं, C equal to Q by delta T। तो अगर कभी Q निकालना होगा तो क्या से निकल जाएगा, C into delta T, मतलब specific capacity into change in temperature से हम Q की वैल्यू निकाल सकते हैं। फॉर्मूले की जरूरत पड़ती रहती है, क्वेश्चन आते रहते हैं, इसलिए ध्यान रखेंगे। तो what is the specific capacity? It is the amount of heat required to raise the temperature of a system by 1 degree centigrade. Okay, अगर किसी सिस्टम ने Q कैलोरीज हीट एब्जॉर्ब किया और उस समय उसका टेम्परेचर T1 से बढ़ करके T2 हो गया, that time heat capacity is C equal to Q by T2 minus T1 और C equal to Q by delta T। तो Q निकालना होगा तो क्या हो जाएगा, C into delta T, specific capacity into delta T। कई जगह स्पेसिफिक कैपेसिटी को S से भी लिखते हैं, तो Q equal to C into delta T या S into delta T हो जाएगा। अगर मास गिवन रहता है तो एम एस टी हो जाता है, तो एम सी टी हो जाएगा, जैसा मैंने C से लिखा है। ठीक है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको ध्यान रखेंगे। आगे की बात करते हैं तो कुछ छोटी-छोटी चीज़ों पर हम लोग अब बात करते आगे बढ़ते रहते हैं। ठीक है, तो अगली बात, अगर मान लो सिस्टम बहुत कम क्वांटिटी में हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, धीरे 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 हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, तो टेम्परेचर का जो राइज अप होगा वो भी स्लोली होगा, स्लोली इंक्रीज इन टेम्परेचर। तो when, when system absorb heat in very less quantity, when system absorb heat in very very less quantity, धीरे धीरे एब्जॉर्ब कर रहा है, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, less quantity, then, then less increase in temperature, then less increase in temperature. अब हम उसको इंटीग्रेटेड फॉर्म में लिखने की कोशिश कर रहे हैं, बस इतनी सी बात है। लेस इंक्रीज इन टेम्परेचर, तब क्या हो जाएगा, that time C equal to D Q by D T. तब हम उसको क्या लिखते हैं, जैसे रिएक्शन को लिखते हैं ना, del D T by D X, D X by D T, वैसे ही तो Q equal to D Q by D T. That time it is Q equal to D T by D T when system absorb heat slowly or very less quantity of heat and there is little change in temperature, less change in temperature, then heat capacity is denoted by dQ by dt. तब heat capacity को हम कैसे डिनोट करेंगे, dQ by dt में। इसलिए हीट के बारे में एक ध्यान रखना है एक बात कि हीट जो है वो स्टेट फंक्शन नहीं है, वो धीरे धीरे बढ़ रही है, मतलब पाथ को फॉलो कर रही है। अगर आप टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो वो तेजी से भी बढ़ेगी, तो it is not a state function. यहाँ से ये बात सिद्ध हो जाएगी। तो क्या ध्यान रखना है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना है, heat is not a state function, heat is not a state function, heat is not a state function. ऊष्मा जो है अवस्था फलन नहीं है, heat is not a state function. ठीक, तो एक इंपॉर्टेंट बात ये भी यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि हीट एक स्टेट फंक्शन नहीं है। अगले पॉइंट पे बात करते हैं अब, heat capacity at constant volume, जैसा मैंने आपसे कहा था, अब वो बात आ गई। तो heat capacity at constant volume, heat capacity, heat capacity at constant volume, heat capacity at constant volume, स्थिर आयतन पर ऊष्मा धारिता, स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा, heat capacity at constant volume. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, मतलब कांस्टेंट वॉल्यूम पर बात कर रहे हैं, तो डेफिनेशन इज द सेम, ठीक है ना। Amount of heat required to increase the temperature of a system by 1 degree centigrade that is at constant volume. तो क्या हो जाएगा, amount of heat, amount of heat Amount of heat required, amount of heat required to raise the temperature or increase the temperature, amount of heat required to raise the temperature, amount of heat required to raise the temperature of a system, of a system by 1 degree centigrade. सब कुछ सेम आ रहा है ना। Amount of heat required to raise the temperature of a system by 1 degree centigrade at constant volume, यहाँ पे चेंज हुआ at constant volume, at constant volume is called, is called CV। इसको हम क्या से लिखते हैं? CV से लिखते हैं। Is called CV। स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता या स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा। ओके, तो amount of heat required to raise the temperature of a system by 1 degree centigrade at constant volume is called CV। तो इसको हम कहेंगे CV। क्या कांस्टेंट रखा हमने? वॉल्यूम को कांस्टेंट रखा, that time volume is constant. ठीक है, तो CV equal to, अब जैसा हमने पढ़ा तो CV की वैल्यू अगर धीरे धीरे हम चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा? dQV, dQV by delta T, dQV by delta T। ठीक है, धीरे धीरे अगर हम चेंज कर रहे हैं तो धीरे धीरे Heat Capacity बढ़ेगी। वॉल्यूम को हमने क्या रखा है? कांस्टेंट रखा है। तो dQV equal to क्या हो जाएगा? dQV equal to, QV equal to होता है delta E plus P delta V। तो delta E, delta E plus P delta V। यहाँ पे आप ये वाला डेल्टा भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं वही वाला यूज कर लेता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो। तो क्या हो जाएगा? That is delta E plus P delta V, P delta V। Okay, तो Q V, delta Q V equal to क्या हो जाएगा? Delta E plus P delta V। तो अब हम लोग सी वी की वैल्यू को क्या रख सकते हैं? क्यू की वैल्यू उठा के यहाँ से रख दो, तो क्या हो गया? Delta E plus P delta V by delta T। ठीक है, P delta V by delta T। अब क्या किया हमने? वॉल्यूम कांस्टेंट कर लिया, तो at, at constant volume, at constant volume, जब वॉल्यूम कांस्टेंट होगा तो डेल वी इक्वल टू क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो delta V, P delta V, del V zero हुआ तो पी भी जीरो हो जाएगा। तो C V this time what? Delta E by delta T. C V क्या आ जाएगा? Delta E by delta T.
Delta E at constant volume पे चेंज हो रहा है तो डेल्टा ई वी लिख दीजिए, delta E V by delta T हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका सी वी का वैल्यू। तो at constant volume heat capacity is the rate of change of internal energy with temperature. Okay, तो at constant volume heat capacity is the rate of change of temperature, rate of change of internal energy, rate of change of internal energy with temperature. Okay, तो कुल मिला के हमको ये ध्यान रखना है सी वी इक्वल टू क्या हो गया, फिर से देख लो एक बार। सी वी इक्वल टू क्या कहा था हमने, delta Q V by delta T, और डेल्टा क्यू वी की वैल्यू होती है, क्यू की value delta E plus P delta V, तो डेल्टा क्यू वी की value delta E plus P delta V, तो सी वी इक्वल टू क्या हो गया, delta E plus P delta V by delta T. ठीक है, अब ये आ गया डेल्टा टी यहाँ से। अब एट कांस्टेंट वॉल्यूम क्या हो जाएगा, डेल्टा वी जीरो हो जाएगा, तो डेल्टा वी जीरो हो गया तो पी डेल वी कैंसिल हो जाएगा, तो सी वी इक्वल टू क्या आ जाएगा, delta E by delta T. तो at constant volume heat capacity is the rate of change of internal energy, rate of change of internal energy with temperature. Okay, तो दिस इज अबाउट सी वी। ये हमने बात किया सी वी के बारे में कांस्टेंट वॉल्यूम पर। ठीक है, अब बात कर रहे हैं अगले, अगले पॉइंट पे बात करते हैं, heat capacity at constant pressure. तो heat capacity at constant, heat capacity at constant pressure, स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता, स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता। यहाँ पे क्या करेंगे, pressure कांस्टेंट कर लेंगे, वहां पे हमने क्या किया था, वॉल्यूम कांस्टेंट किया था। डेफिनेशन सेम रहेगा, बस केवल क्या बात हो जाएगी, एट कांस्टेंट pressure, दाब स्थिर है, तो amount of heat required, again the definition is same, amount of heat, amount of heat required, amount of heat required to raise the temperature, raise the temperature of system, raise the temperature of system, raise the temperature of system by 1 degree centigrade at, at constant at constant pressure, at constant pressure. ठीक है, amount of heat required to raise the temperature of system at constant pressure, मतलब स्थिर दाब पर किसी तंत्र के ताप को एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या कहलाएगी, heat capacity at constant pressure. ठीक है, तो ये हुआ आपका सीपी, है ना, it is denoted by CP at constant pressure is called heat capacity at constant pressure. तो आगे की बात करते हैं, आगे इस पे क्या कर सकते हैं हम लोग, इसका इक्वेशन निकालते हैं अब। एट कांस्टेंट pressure और कांस्टेंट वॉल्यूम दोनों हो गया। देखिए सीपी इक्वल टू होता है, सीपी इक्वल टू होगा, सीपी इक्वल टू होता है delta QP by delta T, delta QP by delta T. ऐसा भी लिखते हैं CP equal to CV plus external work, CP equal to CV plus external work, external, external work, एक चीज ऐसे लिख सकते हैं, CP equal to CV plus external work. और सीवी की वैल्यू आपको पता चल गई थी delta EV by delta T, तो सीपी इक्वल टू हम ऐसा लिख सकते हैं delta EV by delta T, जो अभी हमने निकाला delta EV by delta T plus external work, external work, external work, okay. और जब कांस्टेंट pressure पर होगा तो सीपी इक्वल टू क्या हो जाएगा, delta EV by delta T. तो ये हो गया delta EV by CP equal to, CP equal to delta EV by delta T, delta EV by delta T. और ये जो सीवी का वैल्यू होता है वो सीवी इक्वल टू होता है क्यूपी, तो CV equal to QP plus external work. तो CV delta EV, EV equal to होता है क्यूपी, तो ये आ जाएगा आपका CP equal to, CP equal to delta QP, कांस्टेंट pressure पर ये हो जाता है delta E equal to Q P by delta T, तो बाय डेल्टा टी हो जाएगा Q P by delta T. अब थोड़ा सा इसको फर्स्ट लॉ से रिलेट कर लेते हैं, ठीक है। तो कांस्टेंट pressure पर Q P delta E equal to हो जाता है क्यू पी। अब इसको फर्स्ट लॉ से रिलेट करते हैं। According to first law, according to first law, प्रथम नियम के अनुसार, अकॉर्डिंग टू फर्स्ट लॉ, तो ये हो जाएगा डेल्टा क्यू पी, लिटिल के टर्म में ही रखते हैं, delta Q P, delta E, delta E plus P delta V, delta E plus P delta V, और एच इक्वल टू क्या होता है, E plus P V. Enthalpy is the sum of internal energy and product of pressure and volume. Okay, तो डेल्टा, तो H इक्वल टू क्या हो गया, E प्लस पी वी, और Q P इक्वल टू क्या होता है, delta H. Q P equal to क्या निकाला था हम लोगों ने, डेल्टा H। तो Q P की वैल्यू को किससे रिप्लेस कर सकते हैं, डेल्टा H से। तो डेल्टा H इक्वल टू क्या हो जाएगा, delta E plus P delta V, P delta V plus V delta P, V delta P. अब कहाँ पे जा रहे हैं हम, कांस्टेंट pressure पर जा रहे हैं। तो डेल्टा ई की वैल्यू अगर आपको यहाँ से चाहिए होगी तो क्या हो जाएगा, डेल्टा ई इक्वल टू होता है, delta E equal to what, delta H minus, delta H minus P delta V at constant pressure. तो जब आपने pressure को कांस्टेंट रखा एट कांस्टेंट pressure, तो डेल्टा पी वाला डाटा, ये डेल्टा पी वाला डाटा क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा ना। तो delta E plus P delta V, तो डेल्टा एच, तो डेल्टा ई निकालोगे तो क्या आ जाएगा, delta H minus P delta V, ठीक है। अब डेल्टा एच की वैल्यू किसके इक्वल लिया था, क्यूपी के इक्वल लिया था। तो delta E equal to, sorry, delta E equal to क्या कहा था हमने, क्यूपी कहा था। तो that time delta QP, delta E equal to QP, तो डेल्टा ई इक्वल टू हो गया क्यूपी, तो क्यूपी इक्वल टू क्या हो जाएगा, delta H minus P delta V, क्योंकि वॉल्यूम तो यहाँ चेंज हो रहा है, ठीक है ना। बात तो हम कांस्टेंट pressure की कर रहे हैं, बात हम कांस्टेंट pressure की कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, QP equal to delta H minus P delta V, ठीक है, minus P delta V, minus P delta V.
तो QP इक्वल टू आ जाएगा, QP की वैल्यू डेल्टा H के बराबर होती है, तो CP इक्वल टू आ जाएगा delta H by delta T, तो CP इक्वल टू आ जाएगा यहाँ से, there from this equation the next equation is CP equal to आ जाएगा delta H by delta T, तो CP इक्वल टू आ जाएगा CP इक्वल टू आ जाएगा डेल्टा H, और QP की वैल्यू थी डेल्टा H के बराबर, तो ये हो जाएगा आपका CP equal to CP equal to QP, delta QP, delta QP by delta, delta QP by delta T, delta QP by delta T, delta T, delta QP by delta T, या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हो delta H by delta T, क्योंकि QP जो है वो डेल्टा H के बराबर होता है एट कांस्टेंट pressure. तो at constant pressure heat capacity इस तरीके से डिफाइन होगी, ठीक है। तो ये हुआ आपका हीट कैपेसिटीज के बारे में हमने बात किया। अब अगले लेक्चर में हम लोग थोड़ा सा इसका हिस्सा बच रहा है, तो अगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे मोलार हीट कैपेसिटीज़ के बारे में और CPCV के रिलेशन के बारे में, और उसके बाद बात करेंगे हम लोग, एक और टॉपिक बचा है calculation of delta E, delta U और उसके बाद कैलोरीफिक वैल्यू, इतनी चीज़ें बची हुई है, ठीक है। तो अगले, तो अगले लेक्चर में हम इन सब पर बात करके इस यूनिट को कंप्लीट कर देंगे। अब कंफर्म हो गया कि अगले लेक्चर में ख़त्म हो जाएगा ये चैप्टर आपका, ठीक है। ओके कमांडोज, थैंक यू।